चलिए आज हम लोग मिनी के बारे में बात करेंगे। अभी आप में से कुछ लोग बोलेंगे यार तू हमेशा apple का एक साल पुराना वाला मॉडल ही क्यों review करने आता। तो देखिए आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ कि नए डिवाइस की प्राइसिंग काफ़ी ज़्यादा होती है जब ये लॉन्च होती है, एंड एक साल बाद है ना apple की प्राइसिंग काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप हो जाती है। एंड आप नोटिस करना मिनी मिनी जो वेरिएंट है ना, ये तो सेल में आपको काफ़ी ज़्यादा चीप प्राइस में मिल जाते हैं। सो, इसीलिए ना मैं भी सोचा कि क्यों ना आज 13 mini का review किया जाए 2023 में। बाय the way ये डिवाइस को मैंने सिर्फ 35,000 में परचेज किया है एंड इसमें जो बैटरी हेल्थ है वो है 91% एंड ये जो डिवाइस है ना ये आउट ऑफ वारंटी होने वाला है अभी नेक्स्ट वीक ही। अच्छा एक बात तो दोस्तों आप भी ये मानते होंगे कि अभी के टाइम पे ज्यादा करके जितने भी ट्रेडर्स हैं जिन्होंने अभी अभी शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना शुरू किया है, वो ये सोचते हैं कि जो शेयर मार्केट है ना वो लक या चांस पे चलता है। अब देखिए इनका एक और प्रॉब्लम ये भी है कि ये जो है किसी की भी बातों पे आके जो है ना इन्वेस्टमेंट कर बैठ, जैसे फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव। अब देखिए आपको पहले ये समझना पड़ेगा कि जो शेयर मार्केट है ये इतना भी आसान नहीं है एंड आपके जो मेहनत के कमाए हुए पैसे हैं, अगर आप चाहते हो कि वो राइट जगह पे इन्वेस्ट हो तो यहाँ पर आपको किसी एक्सपर्ट की जरूरत तो फॉर श्योर लगेगी जो आपको सही अपॉर्चुनिटी के बारे में बताए एंड आपके रिस्क लेवल को एनालाइज करके आपको डिफरेंट ऑप्शंस प्रोवाइड करे, जिससे क्या होगा कि आपके इन्वेस्टमेंट का जो रिस्क है ना वो काफी ज्यादा लो हो जाएगा। एंड यहीं पर दोस्तों एक इंडिपेंडेंट इन्वेस्टर जो किसी की भी कही सुनी बातों को सुन के इन्वेस्ट कर देता है ना, तो वो जो है ना फिर डिपेंडेंट इन्वेस्टर बन जाता है। सो दोस्तों क्यों ना आप एक अच्छे से प्रोफेशनल्स के साथ आप एक कंसल्ट कीजिए। मगर दोस्तों यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको एक डीमैट अकाउंट की तो जरूरत पड़ती है, राइट। अब देखिए यहाँ पर आपको Motilal Oswal पे ये दोनों चीजें मिलेंगी। वेल दोस्तों इसमें आपको एक फ्री डीमैट अकाउंट एंड साथ ही साथ पूरे एक साल के लिए जीरो एएमसी भी प्रोवाइड करता है। एंड इतना ही नहीं, साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक फाइनेंशियल एडवाइजर भी प्रोवाइड करता है जो आपके क्वेरीज को भी सॉल्व करता है एंड साथ ही साथ आपके इन्वेस्टमेंट में भी काफी ज्यादा हेल्प करता है। सो, साथ में जब आपको फ्री फाइनेंशियल एडवाइजर मिल जाए, सो यहाँ पर लॉस का डर किस बात का। वेल, आप लोग अभी पूछोगे राहुल यार Motilal Oswal ही क्यों, तो देखिए ये आपको ऑफर करता है flat brokerage for just rupees twenty पर लॉट। एंड दोस्तों इनका जो है ना 30 साल से भी ज्यादा का एक्सपीरियंस है एंड 50 लाख लोगों का जो है ना ट्रस्टेड यानी कि भरोसा है। एंड दोस्तों यहाँ पर आपको ना अपनी जर्नी को शुरू करने के लिए ना सिर्फ PAN card, Aadhaar card and एक बैंक प्रूफ की जरूरत है। एंड इसी से जो है ना आप अपने Motilal Oswal के साथ जुड़ के अपनी जर्नी को जो है ना अपने बेसिकली ट्रेडिंग जर्नी को आज ही शुरू कर सकते हो। दोस्तों आपको इस पे मिलता है रियल टाइम नोटिफिकेशन के साथ स्टॉक रिकमेंडेशन भी। एंड इतना ही नहीं, ये जो ऐप है ना ये एकदम स्मार्ट एंड इजी भी है एंड साथ ही साथ इसमें आपको जो है बास्केट फीचर्स जो एआई टूल्स पे वर्क करता है। एंड दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ना ब्रोकरेज रिवर्सल जैसे फीचर्स भी मिल जाते हैं। अभी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मैंने ऑलरेडी लिंक प्रोवाइड कर दिया है, आज ही जाइए डीमेट अकाउंट आज फ्रीली ओपन कीजिए एंड एक सतर्क नागरिक की तरह आज ही अपने इन्वेस्टमेंट की जर्नी शुरू कीजिए। चलिए अब वीडियो में हम लोग आगे बढ़ते हैं। iphone मिनी को मैं डिस्क्राइब कैसे करूं पता है, जैसे कि वो बच्चों की दुकान पे ऐसा हैंग करता हुआ ऐसा फोन रहता है पता है, जिसमें बारबी के फोटो पीछे डिजाइन लगे हुए रहते हैं। अरे वही जिसमें एक दबाने पे चल छैया छैया बजता है। पहले तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राहुल, आपका सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। मिनी के बारे में भैया क्या ही बताऊं, जैसे लगता है कि सुपर स्प्लेंडर में केटीएम का इंजन, इतने छोटे बॉडी में इतना पावर, इसको इम्बैलेंस बनाता है। चलिए पहले तो अब ये समझिए कि iPhone 13 mini वर्थ है या नहीं। पहले तो ये बात ना apple से पूछ लीजिए कि क्या ये वर्थ था या नहीं, बिकॉज क्योंकि उन्होंने खुद ही जो उनका मिनी वेरिएंट है ना उनको 14 के सीरीज में डिसकंटिन्यू कर दिया, उसके बदले 14 प्लस लॉन्च किया है। apple को भी ये चीज बहुत जल्दी रियलाइज हो चुकी है कि यार इतना छोटा फोन हर कोई लेना पसंद नहीं करता। अब देखिए यहाँ पर मुझे पता है कि आप में से कुछ ऑडियंस मिनी को शायद इसलिए प्रीफर करना चाहते हो बिकॉज आपको एक apple का प्रोडक्ट तो चाहिए, लेकिन सबसे सस्ता प्रोडक्ट भी चाहिए। अब ऑब्वियसली आप 13 के सीरीज में जाओगे तो सबसे सस्ता और चीप तो आपको मिनी ही मिलने वाला है। तो पहले तो आप ये समझिए कि शो ऑफ मारने के चक्कर में 13 mini पे जा रहे हो या एक्चुअल में मिनी का आप यूज करने वाले हो, क्योंकि देखिए इस डिवाइस में ना बहुत ही ज्यादा कॉम्प्रोमाइज है। सबसे पहले इसका डिस्प्ले, दोस्तों ये एक 5.4 इंच का डिस्प्ले, क्वालिटी है ना डिस्प्ले का बहुत बढ़िया है, ओलेड पैनल है, बहुत सब कुछ सही है, एचडीआर कंटेंट है, 1200 नीट्स का ब्राइटनेस है आपके एचडीआर कंटेंट में, आउटडोर विजिबिलिटी बहुत मस्त है, सिर्फ 60 हर्ट्ज का बेसिक पैनल है। बट सबसे बड़ा प्रॉब्लम है इसका साइज। अगेन आप इसमें कंटेंट देखोगे तो बहुत ही ज्यादा शार्प दिखेगा छोटा डिस्प्ले होने की वजह से, लेकिन ये कुछ ज्यादा ही छोटा है यार, तो इस पे ना मुझे नहीं लगता कि हर किसी को कंटेंट देखने में मजा आएगा। प्लस इसका जो ये नॉच है ना इस छोटे से डिस्प्ले में ना काफी ज्यादा ही बड़ा लगता है। दूसरा प्रॉब्लम, अगर आप मिनी लेने जाते हो तो मिनी की बैटरी जो है ना वो कभी भी अच्छी होती नहीं है। 13 mini का जो बैटरी है ना वो इसके चिप यानी कि ए फिफ्टीन की वजह से थोड़ा सा ज्यादा बैटरी एफिशिएंट तो है, लेकिन इतना भी नहीं है। मैं आपको स्ट्रेट अवे कंपेयर बता दूं कि iphone 13 mini की जो बैटरी लाइफ है वो समवेयर क्लोज है iphone 12 से। अब iphone 12 का बैटरी भी बहुत अच्छा नहीं है, ये भी आप याद रखिए। सो इन शॉर्ट सिर्फ 2400 एमएच की बैटरी अपने पास रखता है, तो आप खुद ही सोचिए कि कितना ही चलेगा। एडिशनली इसमें अगर आपने गेमिंग वेमिंग कर ली ना, मतलब बीजीएमआई वीजीएमआई, तो भाई ये मतलब शायद हार्डली डेढ़ घंटा भी ना चले। पहले तो apple ने जब ये मिनी सीरीज लॉन्च किया था ना, तो मुझे जहां तक लगता है कि कुछ लोगों ने एक्सपेरिमेंट करने के लिए खरीद लिया होगा कि भाई जरा देखते इतना छोटा apple का प्रोडक्ट भी कैसा चलता है, या इनमें से कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन लोग को शायद एक सेकेंडरी apple का प्रोडक्ट चाहिए था, मतलब छोटे पैकेज में, ताकि वो apple के इकोसिस्टम में बने रहे। अब सिर्फ ये दो यूजर्स ही रहेंगे तो apple की मिनी की सेल होगी कहां से? हम इंडियंस हमेशा बड़ी चीज को ज्यादा प्यार कर देते हैं, बराबर, बिकॉज हमें जो है ना कम पैसे में ज्यादा चीजें लेना बहुत पसंद है। इतना पैसा देके इतना छोटा डिस्प्ले लेना यार कुछ लोगों को ना शायद ये खलता होगा, स्पेशली india में तो सही। दूसरा एक प्रॉब्लम मैंने फेस किया कि जैसे इसमें ए फिफ्टीन मिल जाता है, अगर आप इसका हाई वेरिएंट यानी कि इसके बड़े वेरिएंट पे जाते हो, फॉर एग्जांपल 13 में या 13 प्रो में या प्रो मैक्स में, तो इनका डिस्प्ले साइज जो है ना वो 6.1 इंच से स्टार्ट होता है, राइट, और एक 6.7 इंच तक जाता है जो हमारा मैक्स वेरिएंट है। तो इनमें क्या होता है कि कुछ लोग जो है ना अपने फोन्स में ही रील्स, थोड़े बहुत एडिटिंग वेडिटिंग करना पसंद करते हैं। तो क्या होता है उनके इस डिस्प्ले साइज की वजह से ना वो सारी चीजें करना थोड़ी आसान हो जाती है, जो इसमें काफी ज्यादा मुश्किल होती है बिकॉज इसमें काफी छोटे छोटे आइकॉन्स मिलते हैं। एंड स्पेशली अगर आप टाइप करते हो, ईमेल करते हो, तो अल्फाबेट्स जो है ना वो काफी ज्यादा छोटे छोटे दिखते हैं। बहुत चीजों में ना मैं बता रहा हूँ इसमें ना कॉम्प्रोमाइज है। हालांकि दोस्तों मेरा पास जो ये 13 mini है ना, ये मेरे पास जापान वाला वेरिएंट है। इसमें जो अपने को ये अलर्ट स्लाइडर मिलता है ना, यानी कि ये जो डीएनडी वाला एक स्लाइडर मिलता है, इसको अगर मैं डीएनडी में डाल भी दूं उसके बाद भी मैं फोटो खींचूं ना तो भी जो है ना इसमें आवाज आता है। समझ लो फिर ये किसी किसी स्पेसिफिक कंट्री में बैंड है, उन लोग चाहते हैं कि आप भले ही मोबाइल को साइलेंट पे डाल दो लेकिन कैमरा का शटर वाला साउंड हमेशा आना चाहिए। लेकिन दोस्तों 5G कनेक्टिविटी में कोई इशू नहीं आता, मतलब india पे जब मैंने इसमें अपना 5G का सिम डाला तो एकदम परफेक्ट चल रहा है, मतलब इंटरनेट स्पीड वीड सब कुछ एकदम परफेक्ट दे रहा है। एक और प्रॉब्लम, जैसे ये छोटा है मतलब मिनी है, तो इसके जो डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलते हैं ना, इसका भी जो आउटपुट है ना बहुत अच्छा नहीं है, आपको काफी थोड़ा सा मतलब कम साउंड आएगा एंड इसकी जो क्लियरिटी है ना वो भी इतनी अच्छी नहीं अगर मैं कंपेयर करूँ इसी के बड़े वेरिएंट से, लाइक 13 हो गया या फिर 13 प्रो हो गया उनसे। चलिए एक चीज में मिनी तो भाई आपको संतुष्टि देगा, वो है इसकी कैमरा कैपेबिलिटी, बिकॉज ये again same camera setup share करते हैं इसके बड़े भाई से। जैसे कि हमारे 12 का अपने को प्राइमरी मिल जाता है, 12 अपने को वाइड एंगल मिल जाता है और फ्रंट आपको 12 मिल जाता है। apple का फ्रंट कैमरा मुझे हमेशा डिसेंट लगता है, लेकिन बैक का जो 12 है उनमें फोटो वोटो में भी डिसेंट है, मतलब बहुत अच्छा मुझे रिजल्ट मिलता नहीं, स्पेशली एचडीआर में ठीक ठाक मुझे लगता है। लेकिन एक चीज जो है इस डिवाइस को लेने का सबसे बड़ा फायदा कि ये एक छोटा सा हैंड कैम हो जाएगा आपके लिए अगर आप व्लॉग करना चाहते हो। आउटडोर में व्लॉगिंग के लिए इतना छोटा सा डिवाइस बहुत ही ज्यादा आपको इजी भी गिरेगा, आपका ज्यादा हाथ भी नहीं दर्द करेगा बहुत देर तक। इस तरह से अगर आप व्लॉग करोगे ना तो आपका हाथ भी दुखेगा नहीं एंड आपको उतना ही हाई क्वालिटी वाला रिकॉर्डिंग मिल जाएगा जो आपको बड़े वेरिएंट पे मिलता है। सो, अगर आप व्लॉग चैनल स्टार्ट करना चाहते हो तो आई थिंक मैं आपको डेफिनेटली बोल सकता हूँ कि आप मिनी को एक बार ना ट्राई जरूर दीजिएगा, स्पेशली 13 mini को। इस पे अगर आप गेमिंग करते हो तो मतलब मैं बोलूंगा भैया बहुत मुश्किल है गेम करना। परफॉर्मेंस की बात नहीं कर रहा हूँ, गेम बहुत ज्यादा मस्त चलता है इसमें, एकदम बिना लैग के एकदम सुपर स्मूथ एक्सपीरियंस आपको प्रोवाइड करेगा। लेकिन कसम से बोल रहा हूँ ना, मतलब इसमें ना एनिमीज को स्पेक्ट करना बहुत ज्यादा मुश्किल है। आपको इतना क्लोज लेके आके ना ऐसा ऐसा करके देखना पड़ेगा भाई बंदे किधर है, बिकॉज डिस्प्ले इतना छोटा होने की वजह से ना अगर कोई बंदा किसी घास में भी छुपा रहेगा या फिर किसी you know building के किसी कॉर्नर पे भी छुपा रहेगा ना, बड़े फोन में कैसा फिर भी आपकी एक बार आंख ऐसे फट से गिर जाते हैं एनिमीज पे ना, इस पे बहुत मुश्किल है उनको ढूंढना एंड उसके बाद इसका कंट्रोल करना। मतलब अगर आप अपने दो थंब से इसमें गेम खेलोगे तो ऐसा लगता है कि पूरे फोन को ना आपके दो थंब से ही ना ढक दिया गया है, <laughs> यानी आपके दो थंब की वजह से ना आपको शायद एनिमी और भी दिखना मुश्किल हो जाए। ये बहुत ज्यादा हीट भी होता है बिकॉज प्रोसेसर काफी ज्यादा पावरफुल है एंड इसमें ना छोटा डिस्प्ले, छोटा बॉडी होने की वजह से जो है ना हीट जो है ना वो ज्यादा करके ना डिसअपियर होने का जगह मिलता नहीं है, ठीक है। तो ये ओवर हीट भी काफी ज्यादा होता है। और उसके बाद पता है क्या होने वाला, उसके बाद आपकी बैटरी जो है ना वो धड़ाधड़ धड़ाधड़ गिर जाएगी। मैं तो बोलूंगा भाई गेमिंग तो चला लेगा लेकिन ना ही करो तो बेहतर है। अगेन दोस्तों इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, मतलब करंट जो वर्जन है वो है 16.4.1 ए एंड ये अप टू डेट वर्जन है। अभी तक सारे लेटेस्ट apple के प्रोडक्ट पे यही वर्जन चल रहा है। एंड जब मैंने इसको यूज भी किया तो मुझे इतना खास कुछ प्रॉब्लम महसूस नहीं हुआ। एक चीज मैंने नोटिस किया कि ये डिवाइस जो है ना खाली हीट थोड़ा ज्यादा हो जाता है वाइल चार्जिंग कर लो या फिर थोड़ा ज्यादा Instagram में थोड़ा यूज कर लो या थोड़ा ज्यादा ही कोई ऐप चला लो तो ना ये फोन हीट होना स्टार्ट हो जाता है। बाकी ओवरऑल यूजर एक्सपीरियंस में कोई दिक्कत नहीं आएगी, यानी कि वो जो अपना टच टू कॉपी वाला जो सिस्टम है वो सारे जो चीजें ना इसमें भी आराम से वर्क कर। देखिए अगर आप ये फोन फिर भी लेना चाहते हो तो यहाँ पर व्यू प्रोडक्ट का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर मैं लिंक्स डाल दे रहा हूँ। व्यू प्रोडक्ट को क्लिक करके आप देख सकते हो ये फोन कहाँ कहाँ पर कितने डिस्काउंट पे मिल रहा है। लास्ट क्वेश्चन, क्या आपको ये डिवाइस लेना चाहिए? तो फॉर मी देखिए आपको पहले यूं समझना पड़ेगा कि भाई आप किस लिए ले रहे हो ये डिवाइस को। मेरे को नहीं लगता कि इसमें इसको लेने का आपका मेन रीजन होगा कि आप वो सारे काम कर पाओ जो इसमें करोगे। नहीं, इसमें आप वो सारे काम नहीं कर सकते। इसलिए apple को ये बात पता थी, उन्होंने खुद ही इसको डिसकंटिन्यू कर दिया बिकॉज उसका सेल था ही नहीं। हाँ, लेकिन अगर आपको apple का एक्सपीरियंस चाहिए या सेकेंडरी apple डिवाइस चाहिए, वीडियो रिकॉर्डिंग करना है, व्लॉग करना है, तो यस ये केपेबल तो है, लेकिन हमेशा याद रखना बैटरी में बहुत ज्यादा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। एंड ऑल्सो जाने से पहले Motilal Oswal को जरूर से चेकआउट करना, डिस्क्रिप्शन पे लिंक मैंने प्रोवाइड कर दिया है। मिलता है अगले वीडियो में, टेक केयर, ध्यान रखिएगा, बाय बाय। और आप मुझे बताना आप क्या सोचते हो इसके बारे में।